चिल्ड्रेन कैसे हैं? तो बच्चे, पिछले वीडियो में हमने adjectives of number और उसकी टाइप की चर्चा की थी। आइए हम उन टाइपों को डिस्क्राइब कर रहे हैं, तो आइए सीखते हैं हम। बच्चे, आप जान ही चुके हैं कि adjectives of number के जो टाइप्स हैं वो है पहले Definite Adjective और Indefinite Adjective. अब Definite Adjective के भी दो भेद हुए, दो टाइप्स हुए, वो क्या है? कार्डिनल Adjective और ऑर्डिनल Adjective. तो आइए बच्चे हम एक एक करके चर्चा करते हैं। तो पहले हम डेफिनिट आर्टिकल की चर्चा करने जा रहे हैं। तो इसको समझने से पहले हम उदाहरण को जानें। उदाहरण को देखिए, यहाँ पर क्या कर रहा है, there are ten boys in the field, यानी मैदान में दस बच्चे हैं। आप देखिए ना, बॉय के पहले आकर के और ये टेन क्या कर रहा है, एक निश्चित संख्या का बोध करवा रहा है, यानी कितने बच्चे, तो दस बच्चे हैं, दस लड़के हैं। फिर आगे देखिए, राधा हैज फोर बुक्स, राधा के पास चार किताबें हैं, यानी बुक्स नाउन है, उसके पहले फोर आया जो संख्या बता रहा है, और कैसा संख्या, तो निश्चित संख्या। कितनी किताबें, तो चार, तो ये निश्चित संख्या का बोध करवा रहा है। There are seven apples on the tables, on the table यानी टेबल पर सात सेब हैं। यहाँ देखिए तो एप्पल नाउन है कि नहीं, और नाउन के पहले सेवन आया, क्या कर रहा है, संख्या बता रहा है कि नहीं, और कैसे, कैसी संख्या के बोध करवा रहा है, तो निश्चित संख्या का बोध करवा रहा है। तो इस प्रकार से अगला को देखें, Rakesh is the first boy, Rakesh पहला लड़का है। देखिए यहाँ बॉय के पहले फर्स्ट आया और ये क्या कह रहा है कि ये क्रम बता रहा है, कैवा लड़का है तो पहला लड़का है, तो ये क्रम बता रहा है। फिर आगे देखिए, Radha is the third girl, Radha तीसरी लड़की है। देखिए यहाँ गर्ल नाउन है, उसके पहले थर्ड आया, जो क्या कर रहा है, ये क्रम बता रहा है। कैवी लड़की तो तीसरी लड़की। तो बच्चे आप समझ गए होंगे कि ये निश्चितता का, निश्चित संख्या का बोध करा रहे हैं और निश्चित क्रम का बोध करवा रहे हैं। तो ऐसे Adjective को क्या कह सकते हैं, ऐसे Adjective को हम Definite Adjective कहेंगे। आइए हम इसको परिभाषित करते हैं।
बच्चे, आप उदाहरण से अच्छी तरह समझ गए होंगे कि मैं किस एडजेक्टिव की चर्चा करने जा रहा हूँ। तो आप अच्छी तरह जान गए होंगे कि डेफिनिट numeral Adjective की चर्चा मैं करने जा रहा हूँ। तो आइए इनको हम परिभाषित करते हैं। तो डेफिनिट numeral Adjective को हम हिंदी में क्या कहते हैं? निश्चित संख्यावाचक विशेषण। अब इसको परिभाषित क्या करेंगे? तो the word that is used with noun to show exact number of position is called definite numeral Adjective. वैसे शब्द जो किसी नाउन के पहले आकर के निश्चित संख्या अथवा पोजीशन क्रम की चर्चा करे बतावे तो ऐसे को हम डेफिनिट numeral Adjective कहते हैं। आइए हम इसको उदाहरण देखते हैं। तो पहला उदाहरण क्या देखिए, 1 2 3 4 5 6, ये सारे निश्चित संख्या का बोध हो रहा है कि नहीं? हो रहा है। फिर देखिए first, second, third, fourth etc, ये सारे पोजीशन बता रहे हैं, क्रम बता रहे हैं। क्या वहाँ पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। तो इस प्रकार से हम उदाहरण भी देख लें थोड़ा और वाक्य में प्रयोग करके देखें। मदन हैज 5 काउज, मदन के पास 5 गायें हैं। देखिए काउज नाउन है, उसके पहले 5 आया, क्या निश्चित संख्या का बोध करवा रहा है कि नहीं? कितनी गायें? 5 गायें। फिर राकेश हैज 1 पेंसिल, राकेश के पास एक पेंसिल है, यानी यहाँ पर देख रहे हैं कि पेंसिल नाउन है, उसके पहले 1 आया और एक निश्चित संख्या का बोध करवा रहा है। फिर देखिए Mahesh is the fourth boy, Mahesh चौथा लड़का है, यानी नाउन के पहले आकर के ये फोर्थ क्या कर रहा है, उसका क्रम बता रहा है, पोजीशन बता रहा है क्या कि चौथा लड़का है। एक चीज और बताने जा रहा हूं कि ऐसे एडजेक्टिव जो यहाँ देख रहे हैं 1 के बाद, हालांकि 1 अथवा जितने 2 3 4 इसके बाद जो भी नाउन आएंगे वो कैसा नाउन आएंगे, तो काउंटेबल आएंगे, लेकिन 1 के बाद सिंगुलर नाउन आएंगे और बाकी है 2, 2 3 4 के बाद सब प्लूरल नाउन आएंगे। लेकिन जितने भी क्रम बताने वाले फर्स्ट सेकंड थर्ड है उसके बाद जो आने वाले नाउन है वो सिंगुलर होंगे। क्यों? अगर मैं कहूं कि, अ, Ramesh is the 10th boy, तब क्या होगा इसका अर्थ कि रमेश 10वां लड़का है। मान लीजिए कि दस बॉय का, 10 बॉय का टीम हो तो रमेश का कैवां स्थान होगा, 10वां होगा, तो एक ही का बोध तो करवाएगा। तो इस तरह से आप समझ गए होंगे बच्चे, आप इसको नोट कर लीजिए। Children, I want to rub.
तो बच्चे आप डेफिनेट numeral Adjective के बारे में अच्छी तरह समझ गए होंगे। तो हम अगले एडजेक्टिव की चर्चा करने जा रहे हैं। तो कौन सा अगले एडजेक्टिव है? तो Indefinite numeral Adjective. तो पहले इससे पहले हम क्या कर लें, तो उदाहरण को देख लें। उदाहरण को देखने से हमें अच्छी तरह समझ में बातें आ जाएंगी। तो देखिए बच्चे, यहाँ पर क्या है, यहाँ आई हैवंट एनी बुक्स, हमारे पास कोई किताबें नहीं है। देखिए यहाँ तो क्या है, बुक क्या है, नाउन है। नाउन के पहले क्या आया, एनी आया। ये एनी क्या बता रहा है, अनिश्चित संख्या का बोध करवा रहा है। हालांकि संख्या ये भी बोध करवा रहा है, लेकिन कैसे, निश्चित के अनिश्चित, तो अनिश्चित संख्या का बोध करवा रहा है। I have some books, हमारे पास कुछ किताबें हैं। देखिए बुक नाउन है, उससे पहले क्या आया, सम आया, और ये भी संख्या का बोध करवा रहा है। लेकिन आप ही बताइए कि निश्चित कि अनिश्चित, अनिश्चित संख्या का बोध करवा रहा है। देख लीजिए यार, आई हैवंट मेनी बुक्स, मेरे पास बहुत सारी किताबें नहीं हैं। देखिए बुक के पहले क्या आया, मेनी आया, और ये क्या बता रहा है, बहुत सारी किताबें, कोई निश्चित संख्या नहीं, अनिश्चित संख्या। अब देखिए I have a lot of books, मेरे पास बहुत सारी किताबें हैं। बुक के पहले बुक नाउन है, उसके पहले क्या आया, अ लॉट ऑफ, जो संख्या का बोध करवा रहा है। कैसी संख्या, तो अनिश्चित संख्या, इनएग्जैक्ट, इनडिफिनिट। तो आप इसी तरह से देखिए, I have all the books, मेरे पास सभी किताबें हैं। बुक के पहले क्या आया, ऑल आया, और ये क्या कर रहा है, संख्या का बोध तो करवा रहा है लेकिन निश्चित संख्या का बोध नहीं करवा रहा है। तो बच्चे आप अच्छी तरह समझ गए होंगे कि किस एडजेक्टिव की चर्चा मैं करने जा रहा हूं, तो Indefinite numeral Adjective. तो आइए हम इसको डिफाइन करते हैं। बच्चे आप उदाहरण से अच्छी तरह समझ गए होंगे कि किस एडजेक्टिव की चर्चा मैं करने जा रहा हूं। तो क्या है, Indefinite numeral Adjective. तो Indefinite numeral Adjective को हम हिंदी में कहते हैं अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। तो आइए बच्चे इसको हम परिभाषित करते हैं। तो the word that is use with noun to indicate generic number is called indefinite numeral Adjective. वैसे शब्द जो किसी नाउन के पहले आकर के अनिश्चित संख्या का बोध करवावे तो ऐसे को हम Indefinite numeral Adjective कहते हैं। तो इसका उदाहरण भी देख लीजिए। उदाहरण है सम, सम माने कुछ, नो माने कुछ नहीं, एनी माने कोई, और मेनी माने बहुत, ऑल माने सभी, सेवरल माने कई, सर्टेन माने कुछ, फ्यू माने कुछ नहीं, कुछ नहीं, ए फ्यू माने कुछ, और द फ्यू माने जो कुछ थोड़ा था, जो कुछ थोड़ा है।
इसका प्रयोग मैं बाद में बताऊंगा। अ लॉट ऑफ माने बहुत, अ लार्ज नंबर ऑफ बहुत। अब इस तरह से बहुत सारा है, आप भी कलेक्ट करिए। अब इनको हम वाक्य में प्रयोग करके देखते हैं। तो देखिए, I have a large number of book, मेरे पास बहुत किताबें हैं। फिर देखिए, I have a few books, हमारे पास कुछ किताबें हैं। तो बच्चे आप ही देख रहे हैं कि इनके बाद काउंटेबल नाउन आ रहा है जो प्लूरल फॉर्म में आता है, और कुछ numeral Adjective जो है से उनके बाद जब मात्रा का बोध करवाने लगे तब वो एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी का भी वो रूप धारण कर लेते हैं। जैसे अब यहाँ ने है, यहाँ पर देख लीजिए नो है, तो I have no milk. देखिए तो नो के बाद क्या आया बताइए आप, मिल्क क्वांटिटी आया कि नहीं, इसकी संख्या थोड़े होती है। उसी प्रकार से हम कह सकते हैं कि I have some milk. यहाँ पर आपने देखा था कि सम जो है से इसके बाद आया काउंटेबल नाउन जो प्लूरल में आया, लेकिन हम कहते हैं कि I have some milk, तो ये मिल्क क्या है, इसकी मात्रा होती है, परिमाण होता है। तो इस प्रकार से और भी देख लीजिए, इसकी चर्चा होगी, आगे हम चर्चा करेंगे। तो बच्चे आप इसको नोट कर लीजिए। और दूसरी बात ये भी है कि अगर अभी भी कोई दिक्कत होती है तो कमेंट बॉक्स में जा कर के पूछिए, उसको उत्तर देने का प्रयास किया जाएगा। बच्चे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद बच्चे।